तो फाइनली जो जो मैंने आपको परीक्षा से पहले बताया था कि ये ये प्रश्न तैयार कर लीजिएगा और इसके उत्तर तैयार कर लीजिएगा, फाइनली वही प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं। यदि आपकी परीक्षा लगी हुई है और आप BA 5th semester के हिंदी के छात्र हैं और आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में है, तो आपको भी ये प्रश्न को रट लेना है, क्योंकि ये 100% परीक्षा में फंसेंगे फंसेंगे। यह एक बड़ी यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर Question Paper है, इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का 24 का पेपर है और इसमें मैंने जो जो प्रश्न बताए थे 90% वही प्रश्न पूछे गए थे। मान लीजिए कि 75 नंबर का पूर्णांक था, ठीक है, तो मैंने बताया था कि लगभग लगभग प्रश्न मेरी pdf से फंसेंगे, तो फाइनली 50 से 60 नंबर के प्रश्न मेरे द्वारा बताए गए परीक्षा में पूछे गए थे। और आपकी परीक्षा लगी है तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन को आप लोग देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी गई, देख लीजिए। BA 5th semester 2024 का पेपर है, हिंदी है सब्जेक्ट और प्रश्न पत्र का नाम है साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना, जो कि 5th semester hindi का फ़र्स्ट पेपर है, यानी कि प्रथम प्रश्न पत्र। और उसमें एक अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घोत्तरीय, और इन सभी का उत्तर भी तैयार किया गया है जो कि हम आपको देने वाले हैं। ये नहीं कि आप कहीं पे ढूंढें कुछ भी करें, हम आपको उत्तर भी देने वाले हैं विथ pdf के सहित। तो चलिए आते हैं, मैंने पहले जान लेते हैं कि इस मॉडल पेपर से कौन-कौन से क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आ सकते हैं उनके बारे में। तो अति लघुत्तरीय का पहला क्वेश्चन है कि काव्य के प्रमुख हेतु कौन-कौन से हैं। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन। काव्य का मतलब कोई कविता, कोई रचना, कुछ को कुछ ही मतलब कि कुछ भी मान लीजिए। काव्य का मतलब ये होता है कि कोई रचना, कोई मान लीजिए कि कोई पुस्तक या फिर कोई कविता, कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। तो उसके हेतु कौन-कौन से हैं, तो ये क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, लेकिन कभी कदार फंसता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया था कि आएगा और फाइनली आया। काव्य के लक्षण से क्या मतलब है, काव्य के लक्षण कौन-कौन से होते हैं, काव्य के लक्षण की परिभाषा दीजिए या फिर काव्य के लक्षण की अभिप्राय दीजिए। इस तरीके के विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं टाइप से, लेकिन आंसर तो एक ही होगा। तो ये मैंने आपको बताया था कि 100% आएगा, फाइनली क्वेश्चन पूछा गया है। और अगर आपकी परीक्षा भी लगी है कल परसों तो इस क्वेश्चन को तुरंत रट लीजिएगा। इसका उत्तर मैंने तैयार कर लिया है, वो भी आपको मिलेगा, कैसे मिलेगा अभी बता रहा हूं मैं, ठीक है। पहले जान तो लीजिए कौन कौन से प्रश्न आएंगे। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन है जो कि हमेशा फंसता है। ऐसी एक परीक्षा गई नहीं, क्योंकि अभी तक 5 से 6 यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं हो चुकी हैं हिंदी फ़र्स्ट पेपर की, ठीक है। और उस सब में ये क्वेश्चन पूछा गया था भरत मुनि से जुड़ा। भरत मुनि बहुत ही पॉपुलर प्रमुख कवि और विद्वान भी हैं, ठीक है, विद्वान थे मतलब। तो भरत मुनि के ग्रंथ का नाम बताइए, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है, तो आपको जरूर तैयार कर लेना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ सकता है या फिर नहीं आ सकता, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। क्वेश्चन है कि रस ब्रह्मानंद सहोदर है का अभिप्राय स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन कभी कदार आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए एकदम से मोस्ट इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि अब भैया 2-4 महीने का समय तो है नहीं कि आप लोग डिटेल में एक एक क्वेश्चन का उत्तर तैयार करेंगे। अब समय है एग्जाम का, यानी कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम आपको क्वेश्चन आंसर बताते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ओके।
हम आप लोग की फीलिंग और हमने कुछ एग्जाम दिया तो हम समझते हैं कि कैसे क्या होता है। एग्जाम से पहले जब हम तैयारी नहीं की होती तो बहुत ही ज़्यादा प्रेशर रहता है, लेकिन कोई बात नहीं, हमने पूरा आप लोगों के लिए तैयार कर लिया है माहौल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक एवं उनके ग्रंथ का नाम लिखिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकता है, नब्बे प्रतिशत फंस सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन गारंटी वाला है कि अरस्तु के दो सिद्धांतों का नाम लिखिए। अरस्तु एक ऐसे प्रमुख समाजशास्त्री और प्रमुख कवि विद्वान हैं जिनसे जुड़ा हिंदी के फ़र्स्ट पेपर में फिफ्थ सेमेस्टर में क्वेश्चन आता ही आता है। एक दो क्वेश्चन कुछ कुछ पेपर में दो फंस जाते हैं, कुछ में एक ही आता है, लेकिन आता पक्का है, हंड्रेड परसेंट श्योर। तो इसके बारे में मैंने आपको अच्छे से पहले ही बता दिया था, ठीक है। जो छात्र हमारे पहले वाले छात्र हैं अगर वो देख रहे हैं वीडियो तो उनको समझ में आ गया होगा कि हम ये बताए थे और फाइनली ये क्वेश्चन पूछा भी गया और आपकी परीक्षा लगी है तो उसमें भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है। इसका भी उत्तर मैंने तैयार कर लिया है, ठीक है, वो भी आपको मिलेगा। पहले जान तो लीजिए कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। दूसरा को, अगला क्वेश्चन है मतलब कि हिंदी कविता की कौन सी धारा मार्क्सवाद से प्रभावित है, उनकी ठीक है, प्रभावित है, उनके तीन कवियों के नाम लिखिए, ठीक है। ये क्वेश्चन इस प्रकार आपको देखने को मिल सकता है कि मार्क्सवादी कवि, मार्क्सवाद से जुड़े क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। सेम टू सेम ऐसे ही क्वेश्चन नहीं आएगा, मार्क्सवादी कवि बताइए, मार्क्सवाद से आप क्या समझते हैं, ऐसा प्रश्न फंस सकता है। तो इस तरह आपको तैयार कर लेना। मार्क्सवाद से जुड़ा एक दो क्वेश्चन हमने pdf में इंक्लूड किया जो कि अभी आपको मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि भैया हिंदी के जिन मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकारों के नाम बताइए, मतलब कि हिंदी के तीन मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकारों के नाम लिखिए, ठीक है। ये भी क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, लेकिन ये इसको हटा देंगे तो ये इंपॉर्टेंट है कि हिंदी के किन्हीं तीन उपन्यासकारों के नाम लिखेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर कहे कि मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकारों के नाम, ठीक है, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन कम उम्मीद है आने की। अगर उपन्यास वाला है सिर्फ तो ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका भी मैंने उत्तर प्रस्तुत कर दिया है मॉडल पेपर, मतलब कि हमारे महासंग्राम pdf में, जो कि आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन है जो कि पूछा ही पूछा जाता है कि आलोचना की परिभाषा दीजिए, फिर आलोचना का क्या तात्पर्य है, ठीक है, एक परिभाषा दीजिए। तो ये हंड्रेड परसेंट फंसने वाला प्रश्न है, ठीक है, आपकी परीक्षा है तो इसको तुरंत नोट कर लीजिए, अभी उत्तर मिल रहा है। अगला है कि स्वच्छंदतावादी कवियों के चार विशेषताएं, ये भी अस्सी प्रतिशत उम्मीद है प्रश्न के भी फंसने की, ठीक है। स्वच्छंदतावादी कवियों की चार विशेषताएं बताइए, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटी में पूछा गया, कुछ में नहीं पूछा गया है, लेकिन अस्सी प्रतिशत उम्मीद है, तो इसका मतलब है कि आपको तैयार करना बनता है, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे अति लघुत्तरीय में, ठीक है। और इसमें से कौन-कौन से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं आपके एग्जाम में जो आपकी परीक्षा लगी है, उसको मैंने बता दिया। अब हम जानेंगे लघु उत्तरीय। लघु उत्तरीय में कौन-कौन से प्रश्न आपको, अ, तैयार कर लेना है वो हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर पूरी दिशा निर्देश दी गई कि कितने प्रश्नों का उत्तर देना है, कितने शब्दों में देना, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएँगे, ये आपकी यूनिवर्सिटी में भी इसी तरह पूरा जानकारी लिखा रहेगा, ठीक है। तो लघु उत्तरीय का भैया पहला प्रश्न है कि अलंकार और अलंकार्य के अंतर को स्पष्ट कीजिए, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अलग ये सेम टू सेम तो नहीं आएगा, लेकिन अलंकार किसे कहते हैं, अलंकार के उदाहरण दीजिए, इस तरीके के अलंकार के प्रकार बताइए, ठीक है, अलंकार की परिभाषा दीजिए, ये प्रश्न फंसेगा। ये अलंकार, ठीक है, अलंकार और अलंकार्य ये नहीं आ सकता है, उम्मीद कम है, लेकिन अलंकार की परिभाषा और अलंकार के टाइप ये आपको जरूर तैयार कर लेना, ये हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, श्योर है। ओके, नोट कर लीजिए, अभी उत्तर दे रहे हैं। अगला प्रश्न जो कि मैंने आपको हंड्रेड परसेंट बताया गया था कि फंसेगा फंसेगा, ठीक है, वक्रोक्त के सिद्धांत के जो महत्व है उनके बारे में लिखना, मैंने आपको अच्छे से बता दिया कि भैया फंसेगा फंसेगा, फाइनली फंस गया, आप लोग खुद ही देख रहे होंगे। अगला भी मैंने बताया था कि फंसेगा फंसेगा, फाइनली फंस गया क्वेश्चन कि काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन में अंतर बताइए। हंड्रेड परसेंट मैंने आपको बताया था महासंग्राम पीडीएफ में किसको तैयार कर लीजिएगा, काव्य प्रयोजन से जुड़ा, और फाइनली देख लीजिए परीक्षा में आ भी गया है, और आपकी परीक्षा लगी तो उसमें भी हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रमुख कवि और प्रमुख समाजशास्त्री, अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ जिनका नाम है अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। तो जो अरस्तु जी हैं इनसे जुड़ा मैंने आपको बता दिया था कि कम से कम एक क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, लेकिन ज़्यादातर दो आते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी आपने यही प्रश्न अति लघु उत्तर में देखा था और यही मतलब अरस्तु से जुड़ा क्वेश्चन देखिए आप लोगों ने दीर्घ मतलब कि आप लोग लघु उत्तर में देखे रहे और अभी अति लघु उत्तर में देखे थे, तो दोनों में पूछा गया है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा अलग अलग है, लेकिन है एक ही कवि का। जैसे कि अरस्तु से जुड़ा ये क्वेश्चन पूछा गया कि इनके दो सिद्धांत बताइए, ठीक है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया कि भैया अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत के बारे में लिखेंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोनों सिमिलर हैं लेकिन थोड़े डिफरेंस है। तो एक क्वेश्चन तैयार कर लेंगे तो यहाँ पर आपको दो प्लस पॉइंट मिल जाएंगे। पहली बात, वहाँ पर तीन नंबर मिल रहे हैं, यहाँ पर आपको कितने नंबर मिल रहे हैं क्वेश्चन का उत्तर देने पे, चलिए देख ही लेते हैं। यहाँ पर आपको मिल रहे हैं कि चार प्रश्नों को उत्तर देना कि छह नंबर मिल रहे हैं यहाँ पर। देखिए छः तीन नौ सिर्फ एक प्रश्न का उत्तर तैयार करने पे आपको मिल रहे हैं, ठीक है। थोड़ा डिफरेंस करके आप लिख देंगे, ठीक है, तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि रिचर्ड्स, रिचर्ड्स भी एक प्रमुख विद्वान और प्रमुख, ठीक है, राइटर हैं, तो इनसे जुड़ा क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप बेशक पढ़ लेंगे तो बेटर ही पॉइंट रहेगा, ठीक है, बेटर ही रहेगा कि आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है, अस्सी प्रतिशत उम्मीद है। और नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप देख पा रहे होंगे, लिखा कि मनोविश्लेषणवादी आलोचना पद्धति पर प्रकाश डालिए, ठीक है। ये हमेशा नहीं फंसता है, लेकिन तैयार कर लेंगे तो थोड़ा बेटर ही रहेगा, ठीक है, ओके। अगला है कि उत्तर संरचनावाद पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है, तो ये आने वाली उम्मीद नहीं है, बहुत ही कम उम्मीद है, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसको मैंने आपको हजारों बार बताया था, तैयार कर लीजिए और फाइनली देख लीजिए इस पेपर में फंसा है और आपकी परीक्षा जो होने वाली है उसमें भी प्रश्न आएगा कि मार्क्सवादी आलोचना का मतलब बताइए, मार्क्सवादी आलोचना की परिभाषा दीजिए। ऐसे डिफरेंस मतलब कि डिफरेंट प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है, डिफरेंट यानी कि अनेक प्रकार के, तो ध्यान रखेंगे ये पॉपुलर क्वेश्चन है। तो इस प्रकार आपको लघु उत्तरीय में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो ध्यान रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं खंडसा की ओर, जहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय, जिनको विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन बोलते हैं, उनकी ओर। इनमें से कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं वो हम आपको क्लियर करा दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई कि कितने प्रश्नों को उत्तर देना है और कितने शब्दों में देना है, कितने नंबर मिलेंगे, आप लोग देख लीजिए, ठीक है। आपकी भी यूनिवर्सिटी में ऐसे ही लिखा रहेगा, ओके। और इसमें क्वेश्चन है कि काव्य प्रयोजन के तात्पर्य को स्पष्ट करते हुए या फिर स्पष्ट कीजिए और प्रमुख काव्य प्रयोजनों पर प्रकाश डालिए, ठीक है। कुछ पढ़ें या ना पढ़ें, काव्य प्रयोजन के बारे में आप जरूर पढ़ लेंगे, ठीक है। इसका उत्तर मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करके हमारी महासंग्राम, महासंग्राम pdf में डाला है, उसमें से आपको जो तैयार कर लेना। ये 101% काव्य प्रयोजन से जुड़े एक तो गारंटी है कि आएगा आएगा, लेकिन ज़्यादातर दो प्रश्न फंसते हैं काव्य प्रयोजन से जुड़े। तो काव्य प्रयोजन के बारे में जितना हो सके आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये आने ही आने वाला है, ठीक है, 100% श्योर के साथ, ओके। और नेक्स्ट प्रश्न जो आप देखने जा रहे हैं ये भी 100% फंसेगा फंसेगा ये प्रश्न, ये नहीं कि नहीं आएगा, ये 100% फंसेगा फंसेगा, ये दोनों क्वेश्चन 100% फंसेंगे। पहला वाला मैंने बता दिया। दूसरा क्वेश्चन कि भरत मुनि के रस सूत्र पर प्रकाश डालते हुए रस की परिभाषा दीजिए। भरत मुनि ने रसों की संख्या कितनी मानी है, फिर कितने रस माने हैं, ये आपको लिखना है, उसकी परिभाषा लिखनी है। इन सभी का उत्तर मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करके एक एक पॉइंट को रखते हुए मैंने महासंग्राम pdf में इंक्लूड किया है, तो उसका उत्तर वहीं पर आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ये दोनों क्वेश्चन तो जरूर तैयार करके जाएंगे, ठीक है। 100% ये क्वेश्चन फंसेंगे फंसेंगे, आपके कम से कम 15 से 20 नंबर पक्के हो जाएंगे सिर्फ इन दो प्रश्नों को उत्तर तैयार करने से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया टी एफ इलियट के काव्य संबंधी अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। टी एफ इलियट से जुड़ा क्वेश्चन कभी कदार एक आधा फंस जाता है हिंदी के फ़र्स्ट पेपर में, लेकिन हमेशा नहीं आता, तो आपके पास समय है तो इसका उत्तर पढ़ेंगे, अदरवाइज बेशक इग्नोर कर सक-, कर देंगे, ठीक है। फिर आज टी एस इलियट से जुड़ा एक क्वेश्चन या फिर एक दो क्वेश्चन मैंने महासंग्राम pdf में डाल दिया है, क्योंकि ये बहुत कम आता है, कम उम्मीद रहती है, लेकिन आपकी इच्छा है तो आप तैयार भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी, ठीक है, अब, अ, एक मिनट, हाँ, अभिजाव्यवाद क्या अभिप्राय को स्पष्ट करते हुए अभिजात, ठीक है, यहाँ पर अभिजात्य, ठीक है, एक लिखा है कि अभिजाव्यवाद और एक है कि अभिजात्यवाद की प्रमुख विशेषताएं बताइए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही कम आता है, आने की उम्मीद नहीं, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अब आपको इन सभी का उत्तर कहाँ मिलेगा, इनके अलावा कुछ और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के नज़रिए से, उनको मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, तो उनको ध्यान से देख लीजिए। तो ये है, यह वाली है हमारी महासंग्राम, जो हिंदी के फ़र्स्ट पेपर की महासंग्राम pdf, इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो ऊपर मॉडल पेपर में दिए गए हैं। लगभग लगभग प्रश्नों का उत्तर इसी में समाहित है।
ठीक है। और एक दो दो चार क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका नहीं होगा, उसको आपको इंटरनेट पर सर्च कर लेना है, ठीक है। बाकी के और बाकी के इसमें इस मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनके उत्तर के अलावा अन्य भी क्वेश्चन हैं और उसका उत्तर है, और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन एग्जाम के नज़रिए से पीडीएफ में इंक्लूड किए गए हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नाट्यशास्त्र के कुल कितने अध्याय हैं, ठीक है। प्रतीकवाद का मूल्यांकन कभी कदार आता है, यथार्थवाद की विशेषताएं प्रवृत्ति कई बार आ चुका है, ठीक है। और काव्य भाषा सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है, ठीक है, ओके। और अगला क्वेश्चन जो देख रहे हैं ये कि आपके भी परीक्षा में ऊपर पूछा ही गया था मॉडल पेपर में कि स्वच्छंदतावादी पाश्चात्य विद्वानों के नाम लिखेंगे, देख लीजिए। मार्क्सवादी आलोचकों के नाम देख लीजिए, पढ़ लीजिए। प्रश्न अभी ऊपर आपने जो मॉडल पेपर देखा उसमें पूछे गए थे ना, देख लीजिए। यहाँ पर दो मनोविश्लेषणवादी चिंतकों के नाम पढ़ लीजिएगा, ये भी पूछा गया था ऊपर मॉडल पेपर में आपने देखा, ठीक है। और मार्क्सवादी साहित्य के प्रमुख स्तंभ, मार्क्सवादी से जुड़ा क्वेश्चन पूछा गया था आपने देखा। और ध्वनि के कितने प्रकार होते हैं ये भी कई बार आ चुका। अरस्तु से जुड़ा क्वेश्चन पूछा गया था, देख लीजिए, ठीक है। आई ए रिचर्ड से जुड़ा क्वेश्चन भी दीर्घ उत्तर में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो इनसे भी जुड़ा क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और बाकी अलंकार के भेद कितने होते हैं, अलंकार के टाइप कितने होते हैं, ठीक है, ये आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। और आपको तैयार कर लेना, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अलंकार संप्रदाय के समर्थक कौन है, किन्हीं दो शब्द अलंकारों के नाम बताइए, वक्रोक्ति के कितने भेद हैं, ये क्वेश्चन देखिए अभी अभी ऊपर पूछा गया था, देख लीजिए आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है। तो इस पीडीएफ में वो सारे क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप पे अभी के भी अटैच कर देंगे, तो हमें आप मैसेज कर दीजिएगा तो हम आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। तो Telegram व्हाट्सएप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। और मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको पीडीएफ दे देंगे, ठीक है। इसके अलावा कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर आप लोग पूछ लीजिएगा। और हाँ, इस बात को ज़रूर ध्यान रखें यार, आप लोग का जब पेपर हो जाता है तो आप लोग पेपर क्यों नहीं सेंड करते, ठीक है। इतनी आप लोगों के लिए हार्ड वर्क करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, फिर भी आप लोग पेपर नहीं सेंड कर सकते, एक छोटी सी चीज़। अरे जब पेपर हो जाया करे तो उसको क्लियर क्लियर खींच कर सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। और बाकी आपको सफलता पूरी मिलेगी, ठीक है। जय हिंद।